हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Devendra Academy में। दोस्तों अभी अभी हमको ये पेपर मिला है जो कि कक्षा 12वीं अर्धवार्षिक परीक्षा 2023 में आने वाला है, जीव विज्ञान विषय का। देखिए ये हमारा कक्षा 12वीं का पेपर है जीव विज्ञान का। तो इसमें इम्पोर्टेंट निर्देश दिए हैं कुछ। तो इसका पहला पॉइंट है सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। सेकंड है 1 से 5 तक के प्रश्न वस्तुनिष्ठ हैं जो कि 1 अंक के हैं। इसके बाद 6 से 12 तक 2 अंक के क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद है 13 से 16 तक 3 अंक के क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद है 17 से 20 तक 4 अंक के क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ गलत प्रिंट हो गया है, 4 अंक के क्वेश्चन हैं। इसके बाद आइए अब हम पेपर पर चल। पहला क्वेश्चन है सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसका पहला है 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर थी। तो ये हमारे ऑब्जेक्ट हैं जो कि 2%, 1%, 20 या 10% दिया है। इसके बाद नेक्स्ट है जनसंख्या विस्फोट का कारण नहीं है। तो इसके आपको चारों के चारों ऑब्जेक्ट दिए हैं, इनमें से आपको जो भी सही लगे उस पर टिक लगाना है। इसके बाद तीसरा है मनुष्य में लिंग निर्धारण के लिए कौन सा गुणसूत्र उत्तरदायी होता है। इसके ऑब्जेक्ट ये दिए हैं जो आप आंसर लगाएंगे। चौथा है डीएनए अंगुली छापन को सर्वप्रथम विकसित करने वाले वैज्ञानिक थे। इसका आंसर बताना है आपको। इसके बाद पांचवा है निश्चित क्षेत्र में रहने वाली समस्त समष्टियों को उसे स्थान कहते हैं, इस, उसे स्थान का कहते हैं। तो इनमें से आपको जो भी आंसर सही लगे उसको आपको लिखना है। इसके बाद छठवां है हरे पौधे सूर्य द्वारा प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करते हैं। 5%, 8%, 2%, 10%। इसमें से जो भी आपको सही लगे या जो भी आपने पढ़ा हो तो उसमें वो आपको लिखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, जो कि 6 नंबर का क्वेश्चन है। तो ये हमारे छठ, छः पॉइंट हैं जो कि आपको हल करने हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारा सत्य असत्य। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तीसरा सत्य असत्य जो कि 6 नंबर का है। इसका पहला है बीज का विकास अंडकोश से होता है। दूसरा मनुष्य में भ्रूण झिल्लियाँ की संख्या 3 है। असत्य है या सही ये आपको बताना है। इसमें तीसरा है एनीमिया यौन जनित, एनीमिया यौन जनित रोग है। इसके बाद प्राकृतिक रूप से जनन में, जनन क्रिया में अक्षमता को बध्यता कहते हैं। इसके बाद पांचवा संलग्नता और पुनर्योजन का सिद्धांत मॉर्गन ने दिया। इसके बाद छठवां है डीएनए अंगुली छापन को सर्वप्रथम विकसित करने वाले वैज्ञानिक कैरी मुलिन थे। इसके आपको असत्य सत्य में आंसर देना है। इसके बाद चौथा हमारा चौथा क्वेश्चन है सही जोड़ी मिलाइए, पाँच नंबर का क्वेश्चन है। तो आपको जो भी लगे उससे आपको जोड़ी मिलाना है। इसके बाद पांचवा है, पांचवा हमारा एक वाक्य में उत्तर दीजिए। पांचवा हमारा एक वाक्य में उत्तर दीजिए। वनों में पाए जाने वाले जीव क्या कहलाते हैं। दूसरा है पुष्प के स्त्री केसर के भागों के नाम लिखना है। इसके बाद तीसरा स्तनियों निषेचन कहाँ संपन्न होता है इसको बताना है। इसके बाद है आईयूडी का पूरा नाम फुल फॉर्म लिखना है इसका। मानव वैज्ञानिक, मानव का वैज्ञानिक नाम लिखना है यहाँ पर। इसके बाद छठवां क्वेश्चन है हमारा परागण किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। इसके बाद सातवां हमारा सातवां क्वेश्चन है शुक्राणु जनन को परिभाषित कीजिए, दो नंबर का क्वेश्चन है। इसके अथवा में आएगा डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम लिखना है। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है द्विसंकर क्रॉस को परिभाषित कीजिए, दो नंबर का क्वेश्चन है ये। इसमें क्या अथवा है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के उपयोग लिखना है। इसके बाद नौवां क्वेश्चन हमारा समवर्ती अंग क्या है, उदाहरण दीजिए। इसका अथवा है बी कोशिका एवं टी कोशिका क्या है। दसवां क्वेश्चन हमारा बायोगैस के घटक गैसों के नाम लिखिए। इसका अथवा है अथवा है क्राई प्रोटीन क्या है, समझाइए। इसके क्वेश्चन नंबर ग्यारह है हमारा मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे का चयन क्यों किया, ये बताना है आपको। इसका अथवा है टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन है प्रसव क्या है, समझाइए। इसका अथवा में अथवा है हमारा स्वपरागण की दो हानियाँ लिखिए। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन है अनिषेक फलन पर टिप्पणी लिखिए। इसका अथवा है स्त्री जनन तंत्र का नामांकित चित्र, यहाँ पर आपको डायग्राम बनाना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर चौदहवा स्व एवं पर परागण में कोई तीन अंतर लिखना है। यहाँ से तीन नंबर के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। तो इसके बाद अथवा है शुक्राणु जनन व अंडाणु जनन में कोई तीन अंतर लिखिए। इसके बाद पंद्रहवा क्वेश्चन है हमारे G I F T sorry Z I F T और जी I F T में अंतर लिखना है। इसके बाद है जीनोटाइप व फिनोटाइप में तीन अंतर लिखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, आरएनए की रासायनिक संरचना लिखिए। इसके बाद नेक्स्ट हमारा डीएनए उंगली छापन पर टिप्पणी लिखिए। इसके बाद सत्रहवां क्वेश्चन हमारा अपघटन किसे कहते हैं, अपघटन की क्रिया विभिन्न सॉरी अपघटन की क्रिया विभिन्न चरण के विभिन्न चरण लिखिए। इसके बाद सत्रहवें का अथवा है जैव विविधता का संरक्षण कैसे किया जा सकता है, समझाइए। इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर अठारह है, स्वतंत्र अपव्यूहन नियम के उदाहरण सॉरी स्वतंत्र अपव्यूहन नियम को उदाहरण सहित समझाइए। चार नंबर का क्वेश्चन है ये। इसके बाद अथवा हमारा मेंडल द्वारा प्रयोग किए प्रयोग के लिए मटर के पौधे से क्या लाभ हुए, लाभ लिखना है। इसके बाद है उन्नीसवा क्वेश्चन हमारा मनुष्य में लिंग निर्धारण की क्रिया को समझाइए। इसके बाद अथवा है न्यूक्लियोसोम की चार विशेषताएं लिखिए। बीसवा क्वेश्चन हमारा डीएनए आरएनए में कोई चार अंतर स्पष्ट कीजिए। इसका अथवा है लैमार्कवाद से आप क्या समझते हैं, उपयोगिता एवं अनुप्रयोगिता की के प्रभाव को समझाना है। तो गाइस ये हमारे अर्धवार्षिक परीक्षा के क्वेश्चन थे जो कि आपको नौ दिसंबर के पेपर में देखने को मिलेंगे। तो आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से कर लें और ये आपका रियल पेपर ही है, तो आप इन इसको अच्छे से सॉल्व कर लें ताकि पेपर में अगर ये आए तो आपको कोई परेशानी ना हो। और हमारे चैनल पर इसी तरह बने रहिए और भी वीडियो हम आपके लिए प्रोवाइड करेंगे। धन्यवाद।